अब ये देखो बेटा क्वेश्चन नंबर थर्ड है, ये कह रहा है sum, sum of the digits. Sum मतलब होता है ऐड करना, डिजिट्स, डिजिट्स को सम करें of a two digits number. और एक टू डिजिट्स नंबर होता है बेटा, एक तो कोई भी डिजिट्स हो गई उसको सम करना सिंपल सोबर है, जैसे एक एक्स हो गया एक वाई हो गया तो उसको हम सम करेंगे क्या आ जाएगा एक्स प्लस वाई। एक two digits number, two digits number ये होते हैं बेटा, देखो जैसे ये हो गया, जैसे हमारे पास है आपके पास ट्वेंटी वन है, ट्वेंटी वन है ना, इसके ऊपर टी ओ लिख दो, यानी कि ये वन नंबर क्या है वंस है, और टू वाला नंबर क्या है टेंस है, और जो ये टेंस वाला नंबर है उसको हम टेन से मल्टीप्लाई करते हैं, टू वाले नंबर को टेन से मल्टीप्लाई करते हैं और वन वाले नंबर को प्लस करते हैं, ये आ जाता है आपका। ये देखो टू नंबर डिजिट्स हो गई ना, वन और टू नंबर क्या आ गई हमारी टू नंबर डिजिट्स ट्वेंटी वन आ गई। और टू नंबर डिजिट्स कहाँ से स्टार्ट होगी, टेन से स्टार्ट होगी, कहाँ तक होगी नाइन्टी नाइन तक हो जाएगी। टू नंबर डिजिट्स हो गई। अब टू नंबर डिजिट्स में जैसे हमने ट्वेंटी वन ले लिया, ट्वेंटी वन लिया, इसके ऊपर टी ओ लिख दो, ये वंस नंबर का हो गया, वंस नंबर क्या आ गया हमारे पास वन आ गया, और टेंस वाला नंबर क्या आ गया टू आ गया। जब हम इसको लिखेंगे टू मल्टीप्लाई टेन प्लस वन, देखो दोनों में एक ही बात है, टू को टेन से मल्टीप्लाई किया ट्वेंटी आ गया, प्लस वन किया तो ट्वेंटी वन आ गया। ऐसे ही हम इसको वेरिएबल्स में लिखेंगे तो हमारा जो टेंस वाला नंबर होगा उसको किससे मल्टीप्लाई करेंगे टेन से, और वंस नंबर वाले को प्लस कर देंगे। अब देखो sum of the two digits of two digits number, two digits number ये वाला जैसे हम लिखते हैं इज नाइन, वो कह रहे हैं नाइन है, sum of the two digits nine है। अब मान लो हम एक नंबर मान लेते हैं, कौन सा नंबर, ये देखो टू डिजिट्स नंबर में जब हम टू डिजिट्स नंबर निकालेंगे हमें वंस चाहिए और टेंस नंबर चाहिए। यहाँ पे मान लो let the ones digits, one digits हमने क्या मान लिया एक्स मान लो। अब देखो हमारे पास टेन डिजिट्स नंबर क्या आ गया आपके पास, टेन डिजिट्स, जो टेन डिजिट्स वाला है ना ये टी ओ, जैसे हम टेन डिजिट्स वाला नंबर लिखते हैं, टेन वाला टेन डिजिट्स नंबर वाला, टेन डिजिट्स हमारे पास क्या आ जाएगी, देखो सम ऑफ द डिजिट्स, इन दोनों का सम क्या है हमारे पास नाइन है, तो नाइन एक नंबर मैंने एक्स माना तो टेन डिजिट्स वाला क्या आ जाएगा नाइन माइनस एक्स।
वो कह रहा है दोनों का सम क्या है, नाइन है। जो ये टू डिजिट्स नंबर है उसका सम क्या है, नाइन है। अगर एक नंबर मैंने एक्स माना तो दूसरा जो आ जाएगा टेन डिजिट्स नंबर, जो हमने टोटल नंबर इसने बताया नाइन, नाइन में से वन यानी कि एक्स माइनस कर देंगे, वो टेन डिजिट्स नंबर्स आ जाएगा आपके पास। अब टेन डिजिट्स नंबर आ जाएगा और उसके बाद हमने क्या निकालना है, आपका ये नंबर्स निकालने हैं ना। आप ये लिखो, ये हमारे पास क्या आ गया, जो हमें ट्वेंटी वन पूरा नंबर्स आ गया ना, टू डिजिट्स का नंबर, वही हमने लिखना है। तो वो हमारे पास क्या आ जाएगा, इसको लिख दो जैसे आपको ओरिजिनल नंबर, ओरिजिनल नंबर ये आपके पास क्या आ जाएगा ओरिजिनल नंबर, जैसे ये टी ओ वाला था ना, ओरिजिनल नंबर क्या था ट्वेंटी वन, वैसे ही लिखना है। अब देखो टू को हमने टेन से मल्टीप्लाई किया था, ये टेन डिजिट्स नंबर है, इसको किससे मल्टीप्लाई करेंगे, टेन से, टू टेन से मल्टीप्लाई करेंगे टेन डिजिट्स वाले नंबर को, ये क्या आ गया नाइन माइनस एक्स। उसके बाद क्या था, प्लस का साइन आता है, फिर वन डिजिट्स वाला नंबर क्या हो गया, एक्स हो गया। ये बेटा एक बार दोबारा देख लो, ये थोड़ा सा देर बाद समझ आता है ये क्वेश्चन, देर देखो दोबारा से देखो। अब वो देखो हमारे पास टू डिजिट्स नंबर जो होते हैं ना, टू डिजिट्स नंबर, वो टू डिजिट्स नंबर कहाँ से स्टार्ट होते हैं, टेन से स्टार्ट होते हैं। टेन में भी टू डिजिट्स होती है, अगर नाइन हो गया, एट हो गया, वो वन डिजिट्स है। थाउजेंड में हो गया थ्री डिजिट्स हो जाते हैं। ऐसे ये टेन से लेके नाइन्टी नाइन तक स्टार्ट होते हैं, टू डिजिट्स नंबर हो गए। जैसे मान लो एग्जाम्पल ले लो ट्वेंटी वन है, ट्वेंटी वन को अगर हम जैसे हम नंबर्स में चेंज करते हैं इसको तो लिखते हैं ट्वेंटी वन, ऊपर टी ओ लिख देते हैं। वन वाला नंबर क्या हो गया, वन डिजिट्स हो गया, और टू वाला नंबर क्या हो गया, टेन डिजिट्स का हो गया। अब जब हम इसको ओरिजिनल नंबर में लिखते हैं ना, ओरिजिनल नंबर में क्या लिखते हैं, ये टेन वाला नंबर होता है उसको टेन से मल्टीप्लाई करते हैं, टेन वाले नंबर को टेन से मल्टीप्लाई करते हैं और प्लस वन डिजिट्स वाला नंबर आता है। ऐसे ही उसने एक बोला है टू डिजिट्स नंबर का सम जो है नाइन है, हमने वन डिजिट्स वाला एक्स मान लिया तो टेन डिजिट्स वाला क्या आएगा, जो टोटल नंबर दे रखा है उसमें से एक्स माइनस कर दिया हमने, ये टेन डिजिट्स वाला नंबर आ गया। जो ओरिजिनल नंबर हम निकालेंगे टेन डिजिट्स वाले नंबर को टेन से मल्टीप्लाई करते हैं, प्लस वन डिजिट्स वाला नंबर आता है, वन डिजिट्स मैंने लिख दिया। अब ये देखो इसको सोल्व कर दो।
हम इसको सोल्व करेंगे। टेन की मल्टीप्लाई, ये पूरे की मल्टीप्लाई नाइन के साथ भी है और टेन के साथ भी है, तो ये क्या हो जाएगा, टेन की मल्टीप्लाई नाइन से की तो टेन नाइन ज़ा नाइन्टी, टेन की मल्टीप्लाई माइनस टेन की मल्टीप्लाई एक्स से की टेन एक्स आ जाएगा, बीच में माइनस का साइन है, माइनस का साइन लिखा जाएगा, फिर टेन के टेन एक्स लिख दिया मैंने, और ये क्या हो गया, प्लस एक्स है। ये सिर्फ मैंने ब्रैकेट्स ओपन की है, टेन को पहले नाइन से मल्टीप्लाई किया, नाइन्टी आ गया, बीच में साइन माइनस का था, माइनस का लिख दिया, टेन को एक्स से किया, टेन एक्स आ गया, प्लस एक्स आ गया, और इसे क्या लिखेंगे, नाइन्टी तो एज इट इज़। अब ये देखो टेन भी एक्स है, वन भी एक्स है, एक प्लस एक माइनस, माइनस टेन में से वन गया नाइन, और ये एक्स का एक्स, साइन किसका आएगा, ग्रेटेस्ट डिजिट्स का। ग्रेटेस्ट डिजिट्स क्या है, टेन, टेन के आगे माइनस का साइन है, यहाँ भी माइनस का साइन हो जाएगा। ये आपका आ गया ओरिजिनल नंबर, जो उसने बना ना वो टू डिजिट्स नंबर्स आ गया, वो चीज़ आपकी आ गई है। अब आगे क्या कह रहा है, देखो क्वेश्चन में देखो क्या कह रहा है, when we interchange the digits, interchange जब किया जाता है, अकॉर्ड इंटरचेंज, इंटरचेंज दी डिजिट्स। अब इंटरचेंज द डिजिट्स वो कह रहा है इंटरचेंज करना है, किसको करना है, डिजिट्स को करना है। इसका मतलब जो टेंस की डिजिट्स हो जाएगी वो वंस की हो जाएगी, वंस वाली क्या हो जाएगी, टेन की हो जाएगी। जैसे ये ट्वेंटी वन है, ट्वेंटी वन टी ओ हो गया, मैं कहूँगी इसको इंटरचेंज करो। इंटरचेंज का मतलब जो आपका वंस है वो टेंस में चला जाएगा, टेंस का वन में चला जाएगा, यानी कि इसको बदलना है हमने। वन टू की जगह वन लिख दो, वन की जगह टू लिख दो, ये टी ओ आ गया। जैसे ये ओरिजिनल नंबर आपके पास ट्वेंटी वन था, जब आपने इंटरचेंज किया तो ये क्या आ गया, ट्वेल्व आ गया। इंटरचेंज मतलब इसकी जगह बदल दो, टू की जगह वन लिख दो, वन की जगह टू लिख दो। ऐसे ही इंटरचेंज द डिजिट्स, आपने वन डिजिट्स क्या ली थी या पहले ऊपर वन जो डिजिट्स ली थी आपने, वन डिजिट्स पहले आपने एक्स ली थी, तो अब क्या लोगे आप, चेंज कर दोगे, नाइन माइनस एक्स को वन डिजिट्स मानोगे, और टेन, टेन प्लेस डिजिट्स, टेन के जगह वाली डिजिट्स आप कौन सी लोगे, टेन प्लेस डिजिट्स जो वंस वाली ली थी, क्या ली थी आपने वंस वाली, एक्स, वंस वाली टेंस में चली जाएगी, टेंस वाली क्या चली जाएगी, वंस में। अब आपका न्यू नंबर्स क्या आ जाएगा, जो आपका न्यू और न्यू नंबर्स जो आएगा वो क्या आ जाएगा, न्यू नंबर आपका आ जाएगा टेन वाली को एक्स से मल्टीप्लाई, टेन वाली आपकी एक्स थी ना, उसको टेन से मल्टीप्लाई, टेन प्लेस डिजिट्स को एक्स से मल्टीप्लाई और प्लस वंस डिजिट्स, वन क्या है हमारे पास, नाइन माइनस एक्स है, नाइन माइनस एक्स लिख दिया। अब इसको ओपन कर दो आप। अब देखो हमारे पास न्यू नंबर क्या आ गया आपके पास, new number is equal to ten x as it is, plus का साइन है, ब्रैकेट ओपन कर दो, नाइन का नाइन माइनस एक्स का एक्स। अब आपके पास न्यू नंबर लिखो टेन एक्स, देखो प्लस का है, एक क्या है माइनस का, एक्स माइनस का है ना, एक प्लस एक माइनस माइनस, टेन में से वन माइनस करोगे तो क्या आ गया नाइन, एक्स का एक्स, साइन ग्रेटेस्ट डिजिट्स का टेन ग्रेटेस्ट थी इसलिए प्लस का साइन आएगा, प्लस नाइन। ये आपका क्या आ गया, न्यू नंबर्स आ गया। अब देखो आगे क्वेश्चन में क्या कह रहा है वो, आगे वो कह रहा है क्वेश्चन में the resulting new numbers, new numbers according to question लिखो, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन वो कहता है रिजल्ट द न्यू नंबर्स। पहले क्या आएगा, न्यू नंबर्स आएगा। न्यू नंबर क्या आया आपके पास, नाइन एक्स प्लस नाइन। जो न्यू नंबर्स है इज इक्वल टू, इज लिखा हुआ है ना, इसका मतलब इक्वल है किसके, ओरिजिनल नंबर के ग्रेटर देन है, greater than the original number by twenty seven. Original number हमारे पास क्या था, ओरिजिनल नंबर हमारे पास नाइनटीन माइनस नाइन एक्स था। ऊपर मैंने लिखा हुआ है ओरिजिनल नंबर, ओरिजिनल नंबर हमारा नाइनटीन माइनस नाइनटीन एक्स आया था, ग्रेटर देन है ट्वेंटी सेवन। दोबारा से देखो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन वो इसमें कह रहा है हमारे पास न्यू नंबर्स, क्वेश्चन में देखो new numbers is greater than, new number मैंने लिख दिया, इसका मतलब इक्वल है, ग्रेटर देन ज़्यादा है original number by twenty seven. Original number greater than लिखा है तो प्लस का साइन आ जाएगा ट्वेंटी सेवन। अब क्या करोगे, ब्रैकेट्स ओपन कर दो, नाइन एक्स का नाइन एक्स प्लस नाइन का नाइन इज इक्वल टू नाइन्टी का ninety minus ninety x plus twenty seven. अब nine x as it is plus nine भी एज इट इज। अब ये देखो नाइन्टी है और ये ट्वेंटी सेवन, दोनों क्या है प्लस प्लस के हैं, तो ये क्या आ जाएगा प्लस हो जाएगा। जीरो और सेवन सेवन, नाइन और टू इलेवन माइनस नाइन एक्स। अब कांस्टेंट अलग वेरिएबल्स अलग। अब क्या है नाइन एक्स लेफ्ट हैंड साइड था, लेफ्ट हैंड साइड रह गया। ये माइनस नाइन एक्स है आपके पास, ये क्या है आपके पास, माइनस का नाइन एक्स। जब इसकी साइड चेंज करूंगी क्या हो जाएगा, प्लस का nine x is equal to one hundred seventeen है। One hundred seventeen right hand side है, वो ऐसे कैसे लिखा है, नाइन ये लेफ्ट हैंड साइड है, इसकी साइड चेंज करी राइट हैंड साइड में माइनस हो जाएगा नाइन। अब nine x plus nine x दोनों प्लस प्लस के हैं, क्या हो जाएगा eighteen x is equal to one hundred seventeen और ये क्या है नाइन है आपके पास। वन हंड्रेड सेवनटीन प्लस का है, नाइन क्या है माइनस का, एक प्लस एक माइनस माइनस। वन हंड्रेड सेवनटीन में से नाइन माइनस करेंगे क्या आ जाएगा, वन हंड्रेड एट आ जाएगा। अब क्या आ जाएगा आपके पास, x की वैल्यू निकालनी है ना आपने, एटीन मल्टीप्लाई है, इसकी साइड चेंज करेंगे, एटीन का जब हम ट्रांसफर कराए, यहाँ मल्टीप्लाई है, दूसरी साइड आके क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। अब देखो वन हंड्रेड एट और एटीन डिवाइड किया, ये सिक्स पे चला जाएगा, एटीन वन ज़ा एटीन, वन हंड्रेड एटीन वन ज़ा एटीन, एटीन सिक्स ज़ा वन हंड्रेड एट। एक्स की वैल्यू क्या आ गई आपके पास, इज इक्वल टू सिक्स आ गई आपके पास। अब देखो क्वेश्चन में क्या पूछा है, what is the two digits number. Two digits number मतलब what is the two digits number, जो पहले आपने जो आपने निकाला था वो नंबर निकालना है, इसका मतलब आपने ओरिजिनल नंबर निकालना है। तो लिख दो यहाँ पे, इसलिए the original number, original number, original number आपके पास क्या था, नाइनटीन माइनस नाइन एक्स था। अब नाइनटीन का नाइनटीन आ गया, माइनस का माइनस, नाइन एक्स था ना, एक्स की जगह एक्स की वैल्यू पुट कर दो जो हमारी आई है, एक्स की वैल्यू क्या आई थी सिक्स, नाइन मल्टीप्लाई सिक्स। अब नाइन को सिक्स से मल्टीप्लाई किया फिफ्टी फोर आ गया, नाइनटीन में से फिफ्टी फोर माइनस करेंगे ये क्या आ जाएगा आपका थर्टी सिक्स। यही हमारा क्या होगा, आंसर होगा।